हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class twelve exercise 19.10 का क्वेश्चन नंबर थर्टीन नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो गिवन दिया हुआ है integration of x into sine five x into cos six x d x, ये दिया हुआ है। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पे देखिए x इंटू ये देखिए टू ऊपर से जो है वह टू से मल्टीप्लाई करते हैं, two sine five x into cos six x, और ये देखिए ये टू से हम डिवाइड कर दिए, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अब देखिए ये वन बाई टू कॉन्स्टेंट हो जाएगा तो बाहर ये एक्स, ये देखिए ये two sine five x into cos six x d x ये हो जाएगा। तो अब देखिए आपको हम बताए थे two sine A, two sine A into cos B का फॉर्मूला होता है, two sine A into cos B का फॉर्मूला होता है sine A plus B plus sine A minus B, ये फॉर्मूला होता है, आपको हम बताए थे। तो यही फॉर्मूला पर यहाँ पे यानी इनको ब्रेक कर देंगे। ये एक्स देखिए साइन ए प्लस बी, तो साइन ए प्लस बी यानी सिक्स प्लस फाइव तो ये इलेवन हो जाएगा। तो ये हमारा उत्तर कितना होगा साइन एलेवन एक्स और ये plus sine A minus B. तो अब देखिए यहाँ पे यानी कि साइन फाइव एक्स और ये प्लस जो है वह सिक्स है, five x plus six x, यहाँ पे देखिए साइन यहाँ पे जो है वह फाइव एक्स और माइनस सिक्स एक्स, तो ये देखिए ये हमारा कितना होगा साइन, ये फाइव में सिक्स माइनस सिक्स जाएगा तो ये माइनस एक्स, तो आप लोग जानते हैं साइन माइनस एक्स कितना होता है माइनस साइन एक्स होता है। तो यहाँ पे जो है वो हम क्या लिख सकते हैं माइनस साइन एक्स और ये डी एक्स है, तो डी एक्स। अब देखिए सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये one by two integration of x sine eleven x d x minus ये one by two integration of x sine x d x. अब देखिए you into we, इनको फर्स्ट मानेंगे, इनको सेकंड, इनको फर्स्ट, इनको सेकंड। अब नहीं आपसे सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये इनसे आगे जो है वो आप सॉल्व कर यानी कि कर लीजिएगा। ये देखिए ये सॉल्व हो जाएगा, यानी सिंपल you into we पर है, आप लोग बनाइएगा बन जाएगा, नहीं बनेगा तो कमेंट करिएगा फिर से हम बना देंगे। ऐसे ही आपको हम फोर्टीन नंबर भी जो है वह हम समझा देते हैं, आप लोग ये खुद से जो है वह बनाइएगा। तो इंटीग्रेशन ऑफ ये x cos two x into cos three x d x ये है, इसमें भी टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा बन के आ जाएगा ये one by two integration of x, ये हमारा होगा two cos two x into cos three x d x हो जाएगा। तो आपको हम फॉर्मूला बताए हैं two Cos A into cos B का फॉर्मूला होता है two cos A into cos B का फॉर्मूला होता है cos A plus B plus cos A minus B, ये फॉर्मूला होता है। यही फॉर्मूला पर इनको ब्रेक करेंगे तो ये one by two integration of x cos A plus B, तो ये टू प्लस थ्री तो ये फाइव हो जाएगा, तो ये यानी कि कोस फाइव एक्स, और ये देखिए cos A minus B two x minus three x, तो, तो ये हमारा कितना बचेगा कोस माइनस एक्स, और कोस माइनस एक्स कितना होता है कोस एक्स होता है, तो ये कोस एक्स डी एक्स हो जाएगा। तो अब देखिए इनको जो है वो हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये one by two, one by two integration of x cos five x d x plus ये one by two integration of x cos x d x. अब इनका इंटीग्रेशन करिएगा, आपका आंसर मिल जाएगा। नहीं बनेगा तो आप लोग कमेंट करिएगा, इनका फिर से वीडियो अपलोड कर देंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।